और अब बात जबलपुर की, जहां jitu patwari ने High Court में याचिका लगाई है। इमरती देवी ने जो FIR दर्ज करवाई है jitu patwari के खिलाफ, उस FIR को रद्द करने की मांग को लेकर याचिका लगाई है। High Court ने याचिका पर सुनवाई के बाद नोटिस जारी किया है। एमपी एमएलए मामलों की विशेष कोर्ट ने यह नोटिस जारी किया है। High Court ने शासन को, इमरती देवी को नोटिस जारी किया है। दरअसल jitu patwari ने एक टिप्पणी की थी इमरती देवी को लेकर, उसमें विवादित शब्दों का इस्तेमाल किया था और ऐसे में इमरती देवी ने अपने खिलाफ की गई इस टिप्पणी को लेकर jitu patwari के खिलाफ FIR दर्ज कराई थी।
भारतीय दंड संहिता की धारा 509 और SC/ST atrocity act की धारा 3 सबसेक्शन 1 सब क्लॉज are के तहत दर्ज की गई थी, जिसमें उनका मुख्य रूप से ये कहना था कि jitu patwari के द्वारा जो स्टेटमेंट दिया गया है मीडिया को, उनसे उनकी लज्जा भंग हुई है और यह जो स्टेटमेंट है इससे SC/ST act.
पवन हमारे सहयोगी हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं इसी खबर पर। पवन, क्या कुछ हुआ आज कोर्ट में, जरा बताएं।
जी अपर्णा, आज कोर्ट में जो है jitu patwari की तरफ से एक याचिका दायर की गई, जिसमें उन्होंने इमरती द्वारा जो आरोप लगाए थे, जो एक याचिका दर्ज की थी और मामला दर्ज करने की मांग की थी, उस पर सुनवाई हुई है। jitu patwari की तरफ से यह स्पष्टीकरण कोर्ट में दिया गया। उनके वकील ने स्पष्टीकरण दिया कि jitu patwari जी ने कोई भी ऐसा बयान नहीं दिया जिससे किसी महिला का अपमान हो, उनकी लज्जा भंग हो और न ही किसी तरह का विवादित बयान दिया है। उन्होंने जो बयान दिया था वो भी मैं आपको बताता हूँ कि एक पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने इमरती देवी को लेकर कहा था कि उनके अंदर रस खत्म हो गया है और अब उनका इंटरेस्ट नहीं बचा है। तो ये इस तरह का कोई बयान जो दिया गया था उसको लेकर के इमरती देवी ने एक याचिका लगाई थी, पुलिस थाने में शिकायत दर्ज कराई थी कि उन्होंने अपमान किया है, एक महिला का अपमान किया है और इस तरह से सार्वजनिक रूप से उनको बदनाम करने की कोशिश की है। बहरहाल इस मामले में याचिका को दायर कर लिया गया है jitu patwari की तरफ से और उस पर नोटिस जारी किए हैं इमरती देवी को और संबंधित पुलिस को जिन्होंने ये मामला दर्ज किया था। अगली सुनवाई में यह स्पष्ट हो पाएगा कि कोर्ट क्या फैसला देता है। फिलहाल ये मामला कोर्ट में विचाराधीन है।
जी पवन, बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी बातचीत के लिए। बढ़ते आगे बात बिलासपुर की करते हैं, जहां सौम्य चौरसिया को लगा है बड़ा झटका। High Court से सौम्य चौरसिया को जमानत नहीं मिली है। जमानत अर्जी पर कोर्ट ने ईडी से जवाब मांगा है। 10 जून के बाद होगी मामले में अगली सुनवाई। कोल घोटाला मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेल में बंद है सौम्या। जमानत अर्जी पर कोर्ट ने ईडी से जवाब मांगा है। 10 जून के बाद मामले में अगली सुनवाई होगी। तो सौम्य चौरसिया को High Court से राहत नहीं मिली है, झटका लगा है।
भिंड के शहरी इलाके में तेंदुए ने दस्तक दी है। रात के अंधेरे में तेंदुए की मूवमेंट यहां पर देखी गई है। बाइक सवार युवकों ने वीडियो बनाया है। अचानक ही बाइक के सामने आ गया तेंदुआ। तेंदुए को देख दहशत में लोग आ गए। देखिए, आप आवाज भी सुन सकते हैं। अचानक से तेंदुआ यहां पर आया और तेंदुए की ये मूवमेंट इन बाइक सवारों ने अपने मोबाइल कैमरे में रिकॉर्ड कर ली। शहरी इलाके में तेंदुए की इस दस्तक से आसपास के लोग दहशत में हैं। तो भिंड का ये शहरी इलाका जहां पर तेंदुए की मूवमेंट देखी गई है। रास्ता क्रॉस करते हुए तेंदुए को आप देख सकते हैं यहां पर। और अब खबर धमतरी से, जहां निगम